Hello friend, welcome back to my YouTube channel. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं blouse की कटिंग। तो यहाँ पर देखिए, ये हमने लिया है लाइनिंग का कपड़ा और ये हमारे blouse का कपड़ा है। इस पे हमें कटिंग करनी है। सबसे पहले हमें लंबाई नाप लेनी है। तो यहाँ पर हमारी लंबाई आ रही है सोलह और हमें blouse रखना है चौदह इंच का तैयार। तो यहाँ से तीरा नापेंगे। तो तीरा है हमारा चौदह चौदह का हाफ़ होगा सात और साथ में हमें हाफ़ इंच और लेना है सिलाई के लिए। तो यहाँ पर हमने साढ़े सात इंच पे मार्क किया है और जितना हमने ऊपर से तीरा नापा है उतना ही हमें आर्म हाउस लेना है। तो यहाँ पर सात इंच पर ही हमें आर्म हाउस के लिए मार्क करना है, ठीक है, इस तरीके से। और इसमें यहाँ पर बैक पीस के लिए हमने कर्व डाल दिया और ये हाफ़ इंच के अंदर की तरफ़ गहराई लेके ये हमने फ्रंट पीस के लिए, ठीक है। और यहाँ से आपकी जो भी ब्रेस्ट का फोर्थ भाग हो वो ले लें। तो हमारा है दस और दस में हमें दो इंच एक्स्ट्रा चाहिए लूजिंग के लिए, तो यहाँ पर हमने लिया है बारह इंच। उसी तरीके से हमें कमर के लिए मार्क करना है। जो भी आपकी कमर का फोर्थ भाग है वो ले लें। तो यहाँ पर है हमारा छत्तीस छत्तीस का फोर्थ भाग है नौ नौ में हम दो इंच एक्स्ट्रा रखेंगे लूजिंग, तो ग्यारह इंच। तो इस मार्क को यहाँ से इस तरीके से मिला देंगे, ठीक है। ये हमारी फिटिंग का मार्क है। यहाँ से थोड़ा सा ज़्यादा कपड़ा है तो इसे कट कर लेना है। तो सबसे पहले देखिए बाहर से कटिंग होगी बैक पीस के लिए। तो यहाँ पर थोड़ा सा जो चौक है वो दिख कम रहा है, लेकिन जैसे हमने मार्क डाला उसी तरीके से इसको कट कर लिया है। यहाँ से देखिए हाफ़ इंच हमने आर्म होल्स की तरफ़ से डाउन किया है, नेक की तरफ़ मिला दिया और इसको भी यहाँ से ऐसे ही कट करना है। तो इन दोनों पीस को हमें अलग अलग कर लेना है। जो इसका बैक पीस है वो हम डीप नेक रखेंगे, उसे लेस वगैरह से डेकोरेट करेंगे। उसका भी हम जल्दी वीडियो अपलोड कर देंगे, आप हमारे चैनल पर देख सकती हैं। तो सबसे पहले हमें फ्रंट पीस की कटिंग करनी है और फ्रंट पीस हमारा वही होता है जिसमें हम मार्क करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए नेक लेंगे हम अपना ऊपर से थ्री इंच यानी तीन इंच और नीचे की तरफ़ जो गहराई लेंगे वो रखेंगे साढ़े छः इंच, इस तरीके से, ठीक है। आप ये थोड़ा बहुत कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ से भी हमें अंदर की तरफ़ तीन इंच लेना है और इस तरीके से मिला देना है, ठीक है। और इसमें राउंड शेप डाल लेंगे। तो यहाँ पर जैसे हमने मार्क लगाया उसी तरीके से हमें कट कर लेना है। और जो हमने हाफ़ इंच अंदर की तरफ़ आर्म होल्स में मार्क लगाया वो भी हमें इसी तरीके से कटिंग कर लेना है। और यहाँ बीस सेंटर से कट करेंगे, ये हमारा फ्रंट पीस है।
तो यहाँ पर देखिए इसको कट कर लिया है। अब हमें इसमें प्लेटों के लिए मार्क लगाना है। तो यहाँ ऊपर से नापेंगे हम, ठीक है? तो हमें 10 इंच पर प्लेट के लिए मार्क लेना है और इसे इस तरीके से सीधा मिला देना है, ठीक है? और इससे डेढ़ इंच डेढ़ इंच का गैप देके इस तरीके से मार्क करेंगे। तो ये हमारे चारों प्लेटों का मार्क हो गया है। अब इस पीस को उठाएँगे और दूसरे पीस को इसके ऊपर रखेंगे इस तरीके से, तो ये दोनों में मार्क आ जाएगा, ठीक है? इस तरीके से हल्का सा हाथ से प्रेस कर देंगे तो ये दोनों में मार्क आ गया है। दूसरे वाले पीस में थोड़ा सा कम दिख रहा है तो इसे भी गहरा कर लेंगे, ठीक है? अब यहाँ पर हमने बैक पीस ले लिया, इसमें हमें अपना नेक कट करना है। तो ऊपर से हमें तीन इंच ही रखना है जितना हमने फ्रंट पीस रखा है, ठीक है? और नीचे की तरफ़ जो गहराई है वो हम रखेंगे साढ़े दस इंच। और अंदर की तरफ़ जो गहराई ली है हमने वो ली है चार इंच। तो इस तरीके से इसमें मार्क करना है। आप इसमें कोई भी शेप डाल सकती हैं। काफ़ी डिजाइनर बैक पीस हमने डाले हुए हैं, आप हमारे चैनल पर देख सकती हैं। तो यहाँ पर देखिए इसकी शेप डाल ली है हमने और इसे इसी तरीके से कटिंग करना है। यहाँ पर जो बैक वाली डार्ट जो लगाएँगे उनके लिए मार्क कर दिया है। जिस तरीके से यहाँ पर मार्क डाला उसी तरीके से इसको कट कर लेना है। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएँ ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो यहाँ पर दूसरी तरफ़ भी डाट वाला मार्क कर लेंगे। और जिस तरीके से ये हमने कट किया है इसी तरीके से पूरे कपड़े को रख के पूरे पीसेस को कट कर लेना है। इसकी बाजू हमने डिजाइनर बनाई है, आप हमारे चैनल पर देख सकती हैं। आखिर तक वीडियो देखने के लिए थैंक यू.